आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पनीर की बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट और मज़ेदार रेसिपी। आपने पनीर बहुत तरीक़ों से खाया होगा, लेकिन इस तरीके से आप बनाएंगे आपको बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी ये सब्ज़ी। 10 मिनट में आप इसको घरेलू चीज़ों से ही बनाकर आपको तैयार कर सकते हैं। आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन में जाके ऑल दबाइएगा, सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आज की मज़ेदार रेसिपी के लिए देखिए हमने क्या-क्या लिया हुआ है। सारी सब्जियों को हमने चॉप करके रखा हुआ है। तो इसमें हमने क्या-क्या लिया हुआ है देखिए, हमने हरी धनिया काट के रखा है। ये 200 ग्राम के लगभग पनीर है, इसके पीसेस काट लिया है। लहसुन लिया है हमने, अदरक लिया है, हरी मिर्च है, दो कटे प्याज हैं, दो टमाटर हैं। ये बेसिक मसाले हैं जो हम सारे सब्जियों में यूज़ करते हैं। नॉर्मली हम जो सब्जियों में यूज़ करते हैं वही मसाले हैं। नमक है। तो ये सारी चीज़ें आप थोड़ा कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। सब्जी फ्राई करने के लिए देखिए हमने कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। इसमें अपने तेल भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसे गरम कर लेते हैं। तो ये देखिए गरम हो ही चुका है। इस तरह से आप चेक भी कर सकते हो। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें हल्का सा पनीर को हल्का सा फ्राई करेंगे हम। ज़्यादा देर आपको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा सा तेल गरम करके बस इसको पनीर को डाल के आपको बस चारों तरफ से सेक के आपको निकाल लेना है। यदि आपको कच्चा पनीर डालना है तो आप कच्चा पनीर भी यूज़ कर सकते हैं, पर इस तरह के से हल्का सा फ्राई कर लेते हैं ना तो उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है पनीर का। हम ज़्यादा देर फ्राई नहीं करेंगे, बस इसको चारों तरफ से हम इसको ऐसे आपको थोड़ा सा तेल गरम करके और इस तरीके से आप फ्राई कर लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से, और बस हम निकाल लेंगे इसे। ज़्यादा एकदम आपको लाल गोल्डन ब्राउन होते तक नहीं सेकना है। बस अब इसको निकाल लेते हैं हम फटाफट। तो जितने भी आपको पनीर यूज़ करना है आप इस तरीके से इसको हल्का सा फ्राई कर सकते हैं। तो आप सब्जी फ्राई करने के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाले के लिए देखिए हमने एक मिक्सर जार ले लिया है, उसमें हमने कटा हुआ अदरक डाल दिया, लहसुन डाल दिया, हरी मिर्च डाल देंगे और कटा हुआ प्याज डाल देंगे। तो हम इसमें कच्चे मसाले का भी फ़िलहाल यूज़ कर रहे हैं। कई लोग पहले सेक लेते हैं, पहले हल्का सा तेल में हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं, उसके बाद मसाला तैयार करते हैं। लेकिन हम पहले कच्चा मसाला तैयार करेंगे, बाद में इसे फ्राई करेंगे। तो इस तरीके से ये क्या होता है, इसमें टाइम भी बच जाता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। इसमें हमने देखिए थोड़ा जीरा डाल दिया और धनिया पत्ती डाल देंगे इसमें कटा हुआ। तो ये सब पहले हम मसाला इसको अच्छे से चिकना पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि अच्छा सा चिकना, ज़्यादा भी नहीं डालिएगा, थोड़ा सा ताकि चिकना पेस्ट बन जाए। तो ये देखिए पीसने के बाद देखिए बढ़िया मसाला तैयार हो चुका है हमारा। तो तेल हमारा गर्म था तो उसमें देखिए थोड़ा सा बेसिक मसाले हम डालेंगे। तो तेज पत्ता है, जीरा है और दालचीनी का टुकड़ा है। तो ये देखिए दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तेज पत्ता डाल दिया और जीरा डाल दिया। तो जितनी भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी रहती है ना, उसमें यदि आप इस तरीके से ये मसाले डालेंगे ना, हाँ, दालचीनी है, तेज़पत्ता है, तो उसका स्वाद अलग ही हो जाता है। तो ये ज़रूर डालिएगा। और ये मसाला डाल देंगे हम इसमें जो हमने पीस के रखा है। तो अब हम इसको फ्राई करेंगे। ये जो मसाला हमने डाला इसको आप थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होते तक मीडियम आंच पे ही आप इसको बढ़िया सा फ्राई करते रहेंगे। और मसाला थोड़ा आप ज़्यादा लीजिएगा क्योंकि हम paneer masala बना रहे हैं तो आपका मसाला अच्छा रहेगा तो सब्ज़ी भी अच्छी लगेगी। तो मसाला आप थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिएगा इसमें। तो देखिए धीरे धीरे करके ये हल्का सा कलर चेंज होगा, गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। तब तक हमें इसको थोड़ा सा सेकना है ताकि आपको कच्चापन भी नहीं लगेगा मसालों का। तेज़ आंच में मत करिएगा, तेज़ आंच में करेंगे तो वो काला हो जाएगा और फिर आपका सब्जी का कलर ही चेंज हो जाएगा। तो मीडियम आंच पे आपको धीरे धीरे करके ही सेकना है। ये देखिए आप देख भी रहे होगे थोड़ा थोड़ा कलर इसका चेंज होने लगा है, मतलब बढ़िया मसाला इस तैयार हो रहा है। ये देखिए चम्मच आप बीच बीच में चलाते रहिएगा। तो ये बस ऑलमोस्ट तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का ग्रेवी। तो टमाटर जो हमने कटा हुआ रखा था तो उसी मिक्सर जार में हम इसे डाल देंगे और इसका बढ़िया सा चिकना पेस्ट बना लेंगे हम। तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि टमाटर में ऑलरेडी पानी रहता है। तो बढ़िया इसका चिकना पेस्ट बन जाएगा। तो ये देखिए टमाटर हमने पीस लिया और इसका ग्रेवी बन गया बढ़िया। तो वो जो हमने मसाला तैयार किया है ना, उसमें हम ये टमाटर की ग्रेवी को डाल देंगे।
टमाटर भी आप थोड़ा सा ज़्यादा ही लीजिएगा, हमने दो बड़े टमाटर लिया हुआ है, तो आपका ग्रेवी भी थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा एंड टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो ये देखिए टमाटर का ग्रेवी डाल देंगे और बढ़िया मिक्स कर लेंगे इसमें मसालों के साथ। अब टमाटर को भी थोड़ा सा आपको हल्का सा भूनना है ताकि टमाटर में भी कच्चापन नहीं रहे, और ऑलरेडी ये पिसा हुआ है तो इसको टाइम नहीं लगेगा पकने के लिए। बचा हुआ जितना भी आपके पास पानी रहेगा, जो भी हम पीसते हैं, हल्का सा आप पानी डाल के ऐसे धो के उसको ज़रूर डाल दीजिएगा। इसको भी बढ़िया मिक्स कर लेते हैं और भून लेते हैं। तो आप देख भी सकते हो, देखो वह टमाटर भी अच्छे से भून चुका है हमारा। मसाला ज़रूर अच्छे से भूनिएगा, भूनने में आप कंजूसी बिल्कुल मत कीजिएगा। जितना अच्छा मसाला आप भूनेंगे सब्जी उतनी ही टेस्टी लगेगी आपकी। तो मीडियम आंच में इसको ज़रूर भूनते रहिएगा। तो ये देखिए बढ़िया सा भून चुका है। अब बेसिक मसाले इसमें डाल देते हैं। तो हमने इसमें देखिए कस्तूरी मेथी डाल दिया, गरम मसाला डाल दिया, लाल मिर्च डाल दिया। लाल मिर्च हम थोड़ा ज़्यादा डाल रहे हैं, थोड़ा चटपटा सब्जी मसालेदार रहता है तो अच्छा लगता है। हल्दी पाउडर डाल दिया, धनिया पाउडर डाल देंगे। ये सब आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। इन सबको मिक्स कर लेंगे और बढ़िया मसालों को भूंज लेंगे। ये देखिए बढ़िया हमारा मसाला, paneer masala एकदम तैयार हो चुका है। थोड़ा सा हम इसमें हींग डाल देंगे। कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी रहती है तो उसमें आप हींग ज़रूर डाल दीजिएगा, तो ये अपने हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है। इस तरीके से बढ़िया मसाले को देखिए बढ़िया भूंज लेंगे। तो ऑलमोस्ट ये तैयार है हमारा मसाला। इसमें हमने देखिए जो फ्राई करके रखा था पनीर को, सारे पीसेस को हम डाल देंगे और मसालों के साथ बढ़िया सा इसको मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले आप पानी मत डालिएगा, बस ये मसाले में पनीर को डाल के हल्का सा हम दो तीन मिनट इसे ढककर थोड़ा सा इसको पकने देंगे, तक मतलब ताकि जो पनीर के अंदर है वो मसाला चले जाए, नमक वगैरह अच्छे से चले जाए। उसके बाद हम इसका ग्रेवी तैयार करेंगे। तो दो मिनट हम इसको पका लेते हैं।
तो देखिए हमने इसके बाद इसमें बढ़िया सा ग्रेवी डाल दिया है और हमारी पनीर मसाला की सब्ज़ी एकदम तैयार है। इसको सर्व करके दिखाते हैं। आप देख सकते हो कि सब्ज़ी देखने में भी और उसका जो कलर है कितना सुंदर दिखाई दे रहा है, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। टाइम भी बहुत कम, 10 मिनट में आप इस सब्ज़ी को तैयार कर सकते हो। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.